नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थेत हो दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों घर के व्यंजनों और मकर शक्रांती पर खास तोर पर चिक्की बनाने में सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाले तील या तिली अपने खास गुणों के कारण कई प्रकार से फायदे मंद है या आपके स्वास्थी को हर तरह से बेहतर बनाने में मददगार साबित होती है दोस्तों तो आएए आज हम तील या तिली के गुणों से वाकिफ होते हैं दोस्तों नमबर वन तील का प्रियोग मानसिक दुर्बलता को कम करता है जिससे आप तनाव डिप्रेशन से मुक्त रहते हैं प्रती दिन थोड़ी मात्रा में तील का सेवन कर आप मानसिक समस्याओं से निजात पा सकते हैं दोस्तों नमबर टू तील का प्रियोग बालों के लिए वर्दान सावित हो सकता है तील के तेल का प्रियोग या फिर प्रती दिन थोड़ी मात्रा में तील को खाने से बालों का असमय पकना और जढ़ना बंद हो जाता है नमबर त्री तील का उप्योग चेहरे पर निखार के लिए भी किया जाता है दोस्तों तील को दूध में भिंगू कर उसका पेश्ट चेहरे पर लगाने से चेहरे पर प्राकृतिक चमक आती है और रंग भी निखरता है इसके अलावा तील के तेल की मालिश करने से भी चेह पे निखा रहता है दोस्तों नंबर फोर तील को कूट कर खाने से कबज की समस्या नहीं होती है साथी काले तील को चबा कर खाने के बाद ठंधा पानी पीने से बवासीर में लाब होता है दोस्तों इससे पुराना बवासीर भी ठीक हो जाता है 5. शरीर के किसी भी अंग की त्वचा के जल जाने पर तील को पीस कर घी और कपूर के साथ लगाने पर आराम मिलता है और घाव भी जल्दी ठीक हो जाता है 6. सूखी खासी होने पर तील को मिश्री वा पानी के साथ सेवन करने से लाब मिलता है दोस्तों इसके अलावा तील के तेल को लहसुन के साथ गर्म करके गुनगुने रूप में कान में डालने पर कान के दर्द में आराम मिलता है 7. सरदियों में तील का सेवन शरीर में उर्जा का संचार करता है दोस्तों और इसके तेल की मालिश से दर्द में रहत मिलती है 8. तील दातों के लिए भी फायदे मंद है 9. सुबह शाम ब्रश करने के बाद तील को चबाने से दांत मजबूत होते हैं दोस्तों साथ ही यह कैल्शियम की आपूर्ती भी करता है 9. फटी एंडियों में तील का तेल गर्म करके उसमें सेंधा नमक और मुह मिला कर लगाने से एंडिया जल्दी ठीक होने के साथ ही नर्म वा मुलायम हो जाती है 10. मुह में छाले होने पर तील के तेल में सेंधा नमक मिला कर लगाने पर छाले ठीक होने लगते हैं सूखा जो उपीस कर तील के तेल में मिला कर गुपतां के सारे दोश दूर हो जाते हैं दोस्तों 20 ग्राम लोंग को 50 ग्राम तील के तेल में जला कर मालिश करने से मजबूती आती है दालचिनी का तेल बादाम का तेल जमाल गोटा का तेल और पिस्ता का तेल सभी तेल समान मात्रा में लेकर एक साथ मिला कर रख लें इसे एक भूंद की मात्रा में रात को सोते समय इंद्रिय पर लगाएं और उपर से पान का पत्ता बांध कर सो जाएं इस तील का प्रियोग एक महिने तक करने से आपके गुपतांग का तेड़ापन दूर हो जाता है दोस्तों तो इसी प्रकार से अगली बार हम आप सभी से जुढ़ेंगे कुछे कोर महतोपून जानकारियों को ले करके दोस्तों तब तक के लिए हमें आज्या दीजे धन्यवाद नमस्कार दोस्तों